लखीमपुर खीरी में एक महिला के साथ फर्जी लूट की खबर से हडकब मजगया दरचल जिले के सपी सतेंद्र कुमार कानून विवस्ता को चुस्दूरुश्ट बनाने के लिए बाईक पर सवार होकर शहर की सडकों पर निकल पड़े उन्होंने एक वेक्ती द्वारा डायल 112 पर एक महिला के साथ चेन लूट कर भाग रहे बदमाशों की खबर अपनी गाड़ी और अपना हुलिया बताते हुए दिया जिसके बाद S.P. सहाब अपने पियारों के साथ बाइक से सूनसान सडक पर निकल पड़े रास्ते में लुटेरों की तलाश में खड़ी पोलिस टीम ने मौके से निकल रहे S.P. को दबोच लिया इतना है नहीं इसके बाद भी S.P. ने अपनी पहचान नहीं बताई और वहाँ से भागने की कोशिश करने लगे लेकिन दरोगा ने उनकी बाइक के अगले पहिये में डंडा फसा दिया जिसके कारण उनकी गाड़ी जाम हो गई जिसके बाद S.P. सहाब की तलाशी ली गई उन्होंने पूरी पुलिस टीम को इनाम देने की घोशना कर दी है एक फरजी लूट की सूचना प्रसारित की गई चार अग्यात लूटे थे दो बिना नम्बर की बाइक पर एक महिला की चैन लूट कर भागे है यह सूचना 112 पर दी गई थी और इसका उदेशय था कि शहर की गश्त वस्ता ठीक से काम कर रही है और लूट की किसी वारदात के होने पर क्या आप राधी को पकड़ा जा सकता है इसमें डॉन बोस्कों के पास जो तिराहा पड़ता है वहां पर एक चौकिन चार्ज और दो कॉंस्टेबल एक होमगाड उन्होंने हम लोगों को पकड़ लिए उसके बाद शहर में अन्य स्थानों पर फर्मण किया गया एक दो जगह पर रोपने की कोशिश की गए इस पूरी कावायद में ये पुलिस की गश्ट ववस्ता को चुछ दुरूस्त रखने और चोर या लोटेरों को जो पकड़ने की जो एक योजना होती है उसको हम तिलुक चेक कर रहे थे फिलहाल इस घटना की चर्चा पूरे शोहर में हो रही है अभिशेक वर्मा के साथ विरो रिपोर्ट यूपी तक झाल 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 थे रहे होती है वोपी बिल Additionally प्रावीो. क्योंके सब्सकुमा想 दे खते है